Loksabha चुनाव में बुरी तरह हारने के बाद Aam Aadmi Party के नेता बैठक पर बैठक कर रहे हैं। आपके नेताओं को अब दिल्ली में हार का डर सताने लगा है। दिल्ली में जिस तरह के हालात हैं, उससे आपके लिए इस बार लोगों के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है। भीषण गर्मी में आपकी Kejriwal Sarkar दिल्ली के लोगों को पानी नहीं पिला पा रही है। Arvind Kejriwal दिल्ली को तो संभाल नहीं पा रहे हैं और उनकी पार्टी के नेता सपने देख रहे हैं कि Arvind Kejriwal प्रधानमंत्री बनेंगे। आपके नेता और दल इस Loksabha चुनाव में ना तीन में है और ना ही तेरह में, लेकिन फिर भी लगातार खुश हो रहे हैं कि भैया हमने तो जीत हासिल कर ली है नैतिक तौर पर। अब जो सुनेगा वो भी हंसेगा कि भाई साहब 22 में से आप तीन सीटें जीते, वो भी वहां जहां आपकी पूर्ण बहुमत की सरकार है, यानी कि पंजाब में। तमाम तरह की अनर्गल बातें आपके नेता चुनाव में भी करते रहे हैं और चुनाव के बाद भी। जो दल जेल में बंद यानी कि कथित भ्रष्टाचार के आरोपी Arvind Kejriwal को पीएम बनाने का ख्वाब देख रही थी, उसकी सीटें इतनी रह गई हैं कि वो बोलने लायक भी नहीं है। लेकिन फिर भी आपके नेता BJP को नसीहत दे रहे हैं। जो लोग कथित तौर पर भ्रष्टाचारी हो गए हैं वो डीलर ना बनने की कस्में खा रहे हैं, लेकिन दिल को बहलाने के लिए Loksabha चुनाव की समीक्षा चालू है। समीक्षा के दौरान क्या ख्याली पुलाव पकाए गए हैं, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल हाल ही में संपन्न हुए Loksabha चुनाव में Aam Aadmi Party को उम्मीद से कम सीटें मिली है, लेकिन पार्टी के नेताओं का कहना है कि इससे निचले सदन में BJP की सीटों की संख्या कम हुई है। चुनाव परिणामों का विश्लेषण करने और आपकी भविष्य की रणनीति बनाने के लिए आयोजित एक बैठक में Aam Aadmi Party के नेताओं ने ये आकलन किया। आपके राष्ट्रीय महासचिव और राज्यसभा सांसद Sandeep Pathak ने आयोजित बैठक में कहा कि पार्टी ने बहुत विपरीत परिस्थितियों में आम चुनाव लड़ा। पाठक ने कहा कि हम दो उद्देश्यों के साथ आगे बढ़ रहे थे। हमारा पहला उद्देश्य Modi सरकार को गिराना था और हमारा दूसरा उद्देश्य आपके लिए अधिक सीटें हासिल करना था। आज BJP ने जो सीटें खोई हैं, आप लोगों ने अपने संघर्ष से रामलीला मैदान में उसकी नींव रख दी है। बैठक में आप पार्टी के कार्यकर्ता भी शामिल हुए। इस दौरान पाठक ने कहा कि आपने BJP के पतन की नींव का पत्थर रख दिया है। उन्होंने कहा कि संगठन और व्यक्ति का असली चरित्र मुश्किल परिस्थितियों में ही सामने आता है। हमने कड़ी मेहनत से चुनाव लड़ा, लेकिन कम सीटें मिलने के बावजूद आपने कमाल कर दिया। आज नहीं तो कल जीत पक्की है। हरियाणा, दिल्ली चुनाव और पंजाब उपचुनाव सामने है। हम फिर एकजुट होकर लड़ेंगे और जीतेंगे। पार्टी का यह भी कहना है कि जिस दिन Arvind Kejriwal देश के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में उतरेंगे, Aam Aadmi Party दिल्ली में सभी सातों Loksabha सीटें जीत जाएगी। वहीं आपके नेता और राज्यसभा सांसद Sanjay Singh ने कहा कि पूरी व्यवस्था BJP के पक्ष में होने के बावजूद पार्टी Loksabha में अपने दम पर बहुमत हासिल नहीं कर पाई। अब पार्टी के लिए सबसे मुश्किल समय है। आज हमारे पार्टी प्रमुख Arvind Kejriwal, पूर्व शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया और पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन जेल में है। मुझे भी छह महीने जेल में रखा गया। यहाँ तो एक सांसद वाले भी मंत्री बन गए हैं। हमारे पास तेरह सांसद हैं। अगर हमें डील करना होता तो हम कर लेते। उन्होंने आगे कहा कि लेकिन आप एक आंदोलन की कोख से निकली है।
हम राजनीति में डीलर नहीं, नेता बनने आए हैं। हम लोगों के लिए काम करने आए हैं। हम उनसे तब तक लड़ेंगे जब तक हम उन्हें हरा नहीं देते। प्रधानमंत्री ने अहंकार में 400 पार का नारा दिया, लेकिन सिर्फ 240 सीटें आई, जबकि पूरा मीडिया, चुनाव आयोग, पुलिस, सीबीआई, ईडी और आयकर विभाग समेत पूरा सिस्टम Modi जी के साथ था। इसके बावजूद जनता ने पूर्ण बहुमत नहीं दिया। बता दें कि 2024 के Loksabha चुनाव में आप दिल्ली में एक भी सीट नहीं जीत पाई और पंजाब में जहां वो सत्ता में है, पार्टी ने 13 में से 3 सीटें ही जीती है। इसके अलावा Aam Aadmi Party बाकी सभी सीटें हार गई हैं। लेकिन आपके नेता ये सोचकर खुश हो रहे हैं कि BJP की सीटें कम हुई है, लेकिन Aam Aadmi Party का मकसद PM Modi और BJP को सत्ता से बाहर करना था, वो तो वो कर नहीं पाए। उल्टा अब दिल्ली के विधानसभा चुनाव में भी पार्टी को हार का डर सताने लगा है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।